Hello friends, welcome to Exam Orbit. तो आज के इस वीडियो में 20 जून का करंट अफेयर देखेंगे। पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन से और हमारे टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज का करंट अफेयर देखेंगे, उससे पहले फटाफट रिवीजन कर लीजिए और वीडियो के लास्ट में दो प्रश्न पूछूंगा, उसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन, संस्कृति मंत्रालय और बंदरगाह, नौवहन और जल मार्ग मंत्रालय ने किस स्थान पर एक राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर स्थापित करने हेतु एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स स्थापित किया जाएगा गुजरात के लोथल में। निर्माण, संचालन और रख रखाव के डेटा को स्टोर करने के लिए हाल ही में किसने डेटा लेक नामक पोर्टल लॉन्च किया है? भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने। भारतीय ओलंपिक संघ ने किस गेमिंग कंपनी को टोक्यो ओलंपिक और 2022 के एशियाई खेल और राष्ट्रमंडल खेलों का प्रमुख प्रायोजक के रूप में साइन किया है? एमपीएल स्पोर्ट्स फाउंडेशन को। एमपीएल के ब्रांड एम्बेसडर हैं विराट कोहली। 2022 में एशियाई खेलों का आयोजन किया जाएगा चीन के हांगझोउ में और 2022 में कॉमनवेल्थ गेम्स का आयोजन किया जाएगा इंग्लैंड के बर्मिंघम में। विकलांगों के लिए स्क्रीनिंग, पुनर्वास और चिकित्सकीय सेवाएं प्रदान करने के लिए किसने हाल ही में देश भर में 14 cross disability early intervention centres का उद्घाटन किया? केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री थावर चंद गहलोत ने। जिनेवा स्थित कोफी अन्नान फाउंडेशन ने किस भारतीय को कोफी अन्नान चेंज मेकर्स 2021 पहल के लिए दुनिया के 12 असाधारण युवा नेताओं में शामिल किया है? तो इनका नाम है जिनोरिन स्टीफन अंग कांग। ये मणिपुर की रहने वाली हैं। किस राज्य ने कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण आर्थिक संकट से जूझ रहे छोटे दुकानदारों, ऑटो रिक्शा चालकों और असंगठित क्षेत्र के मजदूरों को पाँच पाँच हजार रुपये सहायता राशि देने की घोषणा की है? हरियाणा की सरकार ने। लॉजेन स्थित आईएमडी की विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक 2021 में भारत किस स्थान पर है? इसमें भारत 43वें स्थान पर है। भारत 2019 में 43वें स्थान पर था, 2020 में भी सेम रैंक था, 2021 में भी सेम रैंक है। ठीक है, लगातार तीन साल से भारत 43वें स्थान पर है इस सूचकांक में। 2021 में इस सूचकांक में पहले स्थान पर है स्विट्जरलैंड। सिडनी स्थित institute for economics and peace द्वारा जारी पंद्रहवें ग्लोबल पीस इंडेक्स के अनुसार दुनिया का सबसे शांतिपूर्ण देश कौन सा है? तो ग्लोबल पीस इंडेक्स 2021 में पहले स्थान पर है आइसलैंड। ठीक है, एक सौ तिरसठ देशों की इस सूची में भारत 135वें स्थान पर है, इसे भी याद रखिएगा। पिछले साल भारत एक सौ उनचालीसवें स्थान पर था। सौर ऊर्जा क्षेत्र में परियोजनाओं के वित्त पोषण के लिए भारत ने हाल ही में श्रीलंका को कितने मिलियन डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट प्रदान की है? 100 मिलियन डॉलर। भारत सरकार ने पहली बार निजी क्षेत्र से जुड़े किस व्यक्ति को विश्व व्यापार संगठन में भारत के अस्थायी मिशन में निदेशक नियुक्त किया है? आशीष चांदोरकर को तीन साल के लिए इनकी नियुक्ति की गई है।
सेंट्रल सोलनॉइड नामक दुनिया का सबसे शक्तिशाली चुंबक किसने तैयार किया है? जनरल एटॉमिक्स ने। ये प्रसिद्ध अमेरिकी हथियार निर्माता कंपनी है। टाटा मोटर्स ने हाल ही में 6.2 मेगावाट का भारत का सबसे बड़ा सोलर कार पोर्ट कहाँ स्थापित किया है? पुणे में। हाल ही में डॉक्टर केनेथ डेविड कोंडा का संतानवे साल की उम्र में निधन हो गया। वे किस देश के प्रथम राष्ट्रपति थे? अफ्रीकी देश जाम्बिया के ये प्रथम राष्ट्रपति थे। जाम्बिया का संस्थापक इन्हें कहा जाता है। 1964 से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे तक ये वहाँ के राष्ट्रपति रहे थे। तो अब चलिए आज का करंट अफेयर देखते हैं। पहला क्वेश्चन, संस्कृत शास्त्रों और वेदों के ज्ञान को पुनर्जीवित करने के लिए किस राज्य ने हाल ही में वैदिक शिक्षा और संस्कार बोर्ड गठित करने का निर्णय लिया है? तो हाल ही में राजस्थान की सरकार ने एक वैदिक शिक्षा और संस्कार बोर्ड गठित करने का निर्णय लिया है संस्कृत शास्त्रों और वेदों के ज्ञान को पुनर्जीवित करने के लिए। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। राजस्थान से संबंधित बहुत सारे लेटेस्ट करंट अफेयर बने हैं, जैसे कि हाल ही में यहाँ की सरकार ने मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना लॉन्च किया था, मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना, आर्थिक रूप से कमजोर एससी एसटी एवं अति पिछड़ा वर्ग के छात्रों के लिए मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना लॉन्च किया गया है। खेल के प्रति बच्चों को आकर्षित करने के लिए राज्य की सरकार ने राज्य भर में 100 नर्सरी अकादमी खोलने की घोषणा की है। राज कौशल पोर्टल लॉन्च किया गया है। इंदिरा रसोई योजना, कामधेनु डेयरी योजना, इंदिरा गांधी मातृ पोषण अभियान, तारबंदी योजना, ये सभी राजस्थान में चलाए जा रहे हैं। राजस्थान का मैप देखिए, इसकी सीमा भारत के 5 राज्यों से लगती है: मध्य प्रदेश, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और पंजाब। गठन हुआ था 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। जिलों की संख्या 33 है। राजधानी जयपुर, मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत, राज्यपाल हैं कलराज मिश्रा, इंद्रजीत मोहंती यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। यहाँ का हाई कोर्ट जोधपुर में है। लोकसभा सीट 25, राज्यसभा सीट 10, विधानसभा सीट 200 है। राजकीय पशु ऊंट, राजकीय पक्षी गोडावन, इसे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड भी कहा जाता है। राजकीय वृक्ष खेजड़ी, राजकीय फूल रोहिड़ा, मरुशोभा भी कहा जाता है रोहिड़ा को। राजकीय खेल यहाँ का बास्केटबॉल है। झूमर, घपाल, पनिहारी, जिंदाद, नेजा, कलबेलिया तथा गनगौर यहाँ के लोक नृत्य हैं। Ranthambore national park, Sariska national park, Keoladeo national park, desert national park, Mukundra hills national park, Ghana पक्षी विहार तथा कुंभलगढ़ अभयारण्य अभयारण्य सारे राजस्थान में हैं। मीणा, सहरिया, सांसी, भील, बंजारा, कोली तथा गरासिया यहाँ की जनजातियाँ हैं। आधिकारिक भाषा हिंदी है। राणा प्रताप सागर परियोजना चंबल नदी पर, जवाहर सागर परियोजना यह भी चंबल नदी पर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। केंद्र सरकार के अनुसार भारत का लक्ष्य किस वर्ष तक 26 मिलियन हेक्टेयर खराब या फिर बंजर भूमि को बहाल करना है? तो हाल ही में केंद्र सरकार ने 2030 तक 26 मिलियन यानी 2.6 करोड़ हेक्टेयर खराब या फिर बंजर भूमि को बहाल करने का लक्ष्य रखा है।
भूमि क्षरण जो है, यानी जो बंजर भूमि है, ये अर्थव्यवस्था और खाद्य सुरक्षा के लिए विश्व की सबसे बड़ी समस्या के रूप में उभरी है। तो इसी वजह से भारत सरकार ने 2030 तक ऐसे 26 मिलियन हेक्टेयर भूमि को बहाल करने का लक्ष्य रखा है। यहाँ पे एक चीज़ और नोट करिए, केंद्र सरकार के अनुसार भारत में पिछले 10 सालों में जंगल क्षेत्र में 30 लाख हेक्टेयर की वृद्धि हुई है। कितना? 30 लाख हेक्टेयर, इसे नोट करिए। और देश के पूरे क्षेत्र का लगभग एक चौथाई हिस्सा संयुक्त वन क्षेत्र के रूप में बढ़ गया है। Swiss brokerage UBS securities India द्वारा जारी की गई रिपोर्ट में वित्त वर्ष 2021-22 की पहली तिमाही में भारत की अर्थव्यवस्था औसतन कितने प्रतिशत तक संकुचित हुई है, यानी माइनस में रही है। तो वित्त वर्ष 2021-22 की पहली तिमाही कौन सी होगी? अप्रैल, मई और जून। 2021 में जो अप्रैल, मई और जून है, ये वित्त वर्ष 2021-22 का पहला तिमाही कहलाएगा। ठीक है, तो यूबीएस सिक्योरिटीज इंडिया के अनुसार इस तिमाही में भारत की अर्थव्यवस्था माइनस में रही 12%। ऑप्शन बी राइट आंसर है। ठीक है, कुछ और बातें ध्यान में रखिएगा। वित्त वर्ष 2020-21 में, यानी पिछले वित्त वर्ष की पहली तिमाही में अप्रैल, मई, जून 2020 में भारतीय अर्थव्यवस्था सबसे अधिक माइनस में चली गई थी, माइनस में 23.9%। वहीं पिछले वित्त वर्ष में पूरे वित्तीय वर्ष में भारतीय अर्थव्यवस्था माइनस में 7.3% रही थी। टेस्ट क्रिकेट के डेब्यू मैच में ही सबसे अधिक रन बनाने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी है? तो टेस्ट क्रिकेट के डेब्यू मैच में ही, यानी अपने पहले ही मैच में सबसे अधिक रन बनाने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर बन गई हैं शेफाली वर्मा। हाल ही में इन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ ये उपलब्धि हासिल की है और इन्होंने चंद्रकांता कौल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। चंद्रकांता कौल ने ये रिकॉर्ड बनाया था उन्नीस सौ पंचानवे में। इन्होंने पहली ही पारी में 75 रन बनाए थे, तो इनका रिकॉर्ड तोड़ दिया है शेफाली वर्मा। इन्होंने हाल ही में इंग्लैंड के खिलाफ पहली ही पारी में 96 रन बनाई। और इस मैच में एक और रिकॉर्ड बना है। इसी मैच में शेफाली वर्मा और स्मृति मंधाना की जोड़ी ने पहले विकेट के लिए एक सौ सड़सठ रनों की साझेदारी करके नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है। इसके पहले यह राष्ट्रीय रिकॉर्ड था गार्गी बनर्जी और संध्या अग्रवाल के नाम। उन्होंने उन्नीस सौ चौरासी में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक सौ तिरपन रन की साझेदारी करके रिकॉर्ड बनाया था, तो ये भी रिकॉर्ड टूट गया है इस मैच में। प्रिट्जर पुरस्कार से सम्मानित होने वाले प्रथम जर्मन वास्तुकार कौन थे, जिनका हाल ही में 101 साल की उम्र में निधन हो गया? तो प्रिट्जर पुरस्कार पाने वाले प्रथम जर्मन वास्तुकार थे गॉटफ्रीड बोहम, हाल ही में इनका 101 साल की उम्र में निधन हो गया है। ठीक है, बहुत ही प्रसिद्ध वास्तुकार थे ये जर्मनी के, और इनके वास्तुकारिता के प्रसिद्ध उदाहरण हैं, इन्हें भी याद रखिएगा। नेविजेस पिलग्रिमेज चर्च जो कि जर्मनी में है, 1968 में ये बना था। बेंसबर्गर सिटी हॉल ये भी जर्मनी में है, उन्नीस सौ उनहत्तर में बना था और इसका भी डिजाइन इन्होंने तैयार किया था। द म्यूजियम ऑफ द सूबा ये भी जर्मनी में है, 1975 में इसका निर्माण किया गया था और इन सभी के वास्तुकार थे बोहम। और खासकर जर्मनी में बनाए गए कंक्रीट चर्चों के लिए ये जाने जाते थे। जर्मनी की बात करें तो राजधानी है बर्लिन। यहाँ के चांसलर हैं एंजेला मार्केल, राष्ट्रपति हैं फ्रैंक वाल्टर स्टीनमियर, करेंसी का नाम है यूरो। नेक्स्ट, हसान रूहानी के जगह ईरान के नए राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? तो ईरान के आठवें राष्ट्रपति के रूप में चुने गए हैं सैयद इब्राहिम रईसी। इन्हें हसान रूहानी की जगह चुना गया है। वैसे ये शपथ लेंगे इसी साल अगस्त महीने में। ठीक है, हसान रूहानी 2013 से ही ईरान के राष्ट्रपति थे। अभी हाल ही में वो चुनाव हार गए हैं और सैयद इब्राहिम रईसी चुनाव जीत गए हैं। दो महत्वपूर्ण देश जहां पे सत्ता परिवर्तन हुआ है, याद रखिएगा। तो एक तो ईरान हो गया, यहाँ के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। वहीं इजराइल, इजराइल के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं इसहाक हर्जोग। मैंने आप सभी को बताया था, इसहाक हर्जोग 9 जुलाई 2021 को शपथ लेंगे। वहीं बेंजामिन नेतन्याहू की जगह वहाँ के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं नफ्ताली बेन्नेट, याद रखिएगा। ईरान की राजधानी है तेहरान। यहाँ के सुप्रीम लीडर हैं अयातुल्ला अली खामनेई। ईरान में राष्ट्रपति से भी ऊंचा पद होता है सुप्रीम लीडर का। यहाँ की संसद का नाम है मजलिस और मुद्रा का नाम है ईरानियन रियाल। वैसे ही यहाँ की सरकार ने एक नई मुद्रा लॉन्च किया है, तो इसका नाम याद रखना है, तोमन नाम है। 18 जून को भारत के पूर्व प्रसिद्ध धावक और पद्मश्री विजेता मिल्खा सिंह का निधन हो गया। उन्हें किस उपनाम से जाना जाता था? तो मिल्खा सिंह को द फ्लाइंग सिख उपनाम से जाना जाता था। ऑप्शन सी राइट आंसर है। बता दें कि 13 जून 2021 को इनकी पत्नी निर्मल कौर सैनी का 85 साल की उम्र में निधन हो गया और 4 से 5 दिन बाद इनके पति मिल्खा सिंह का भी निधन हो गया है। ठीक है, यानी दोनों पति पत्नी का निधन एक हफ्ते के भीतर हो गया है। इनकी जो पत्नी थी निर्मल कौर सैनी, वो भारतीय महिला वॉलीबॉल टीम की पूर्व कप्तान थी। वहीं मिल्खा सिंह ये भारत के प्रसिद्ध धावक थे। इनके बारे में जो महत्वपूर्ण बातें हैं उसे जान लीजिए। मिल्खा सिंह का जन्म हुआ था 20 नवंबर उन्नीस सौ उनतीस को ब्रिटिश इंडिया के पंजाब प्रांत में। 1960 के रोम ओलंपिक में इन्होंने 400 मीटर दौड़ में चौथा स्थान प्राप्त किया था और ब्रॉन्ज मेडल जीतते जीतते रह गए थे और इस वजह से इसी ओलंपिक में ये फेमस हो गए थे। ठीक है, उन्नीस में टोक्यो में एशियाई खेलों का आयोजन किया गया था। इसमें इन्होंने दो गोल्ड मेडल जीता था, एक 200 मीटर स्पर्धा में और एक 400 मीटर स्पर्धा में। वहीं उन्नीस के कार्डिक कॉमनवेल्थ खेल में भी इन्होंने मेडल जीता था। 440 यार्ड दौड़ में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। उन्नीस सौ बासठ के जकार्ता एशियाई खेल में भी इन्होंने दो गोल्ड मेडल जीता था, एक 400 मीटर स्पर्धा में और एक 4 इंटू फोर मीटर रिले रेस में। उन्नीस में ओडिशा के कटक में राष्ट्रीय खेल का आयोजन किया गया था। यहाँ पर भी इन्होंने दो गोल्ड मेडल अपने नाम किया था, एक 200 मीटर स्पर्धा और एक 400 मीटर स्पर्धा में। ठीक है, मिल्खा सिंह की एक ऑटोबायोग्राफी है जो 2013 में आई थी। इसका नाम है the race of my life an autobiography. तो मिल्खा सिंह के साथ सोनिया सनवालका ने मिलकर इस पुस्तक की रचना की है। ठीक है, और मिल्खा सिंह को भारत सरकार ने उन्नीस सौ उनसठ में ही भारत के चौथे सबसे बड़े नागरिक पुरस्कार पद्मश्री से सम्मानित किया था। इनके ऊपर एक फिल्म भी बनी है, 2013 में आई थी, भाग मिल्खा भाग। उसमें लीड रोल मतलब मुख्य भूमिका निभाए थे फरहान अख्तर। 18 से 29 जून 2021 को कहां पर आयोजित I N यूनाव फोर नौसैनिक संयुक्त अभ्यास में भारतीय नौसेना ने पहली बार हिस्सा लिया? तो हाल ही में इस युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया अदन की खाड़ी में। अदन की खाड़ी कहाँ पर है? ये सोमालिया के तट पर है, सोमालीलैंड और यमन के बीच में है अदन की खाड़ी। तो यहाँ पर इस युद्धाभ्यास का आयोजन किया गया था और पहली बार भारतीय नौसेना ने इसमें हिस्सा लिया। यहाँ पे इन यूनाव फोर का अर्थ होता है Indian navy European Union naval force. और इस अभ्यास में भारत सहित इटली, स्पेन और फ्रांस ने हिस्सा लिया, यानी इस युद्धाभ्यास में चार देशों ने हिस्सा लिया था। और भारत की ओर से आईएनएस त्रिकंद जहाज ने इस युद्धाभ्यास में हिस्सा लिया। भारतीय नौसेना की बात करें तो 1612 में इसकी स्थापना की गई थी। हर साल नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाया जाता है। मुख्यालय नई दिल्ली में है। Chief of the naval staff हैं, यानी चीफ हैं भारतीय नौसेना के करमबीर सिंह। भारतीय वायुसेना के चीफ कौन है? राकेश कुमार सिंह भदौरिया हैं। और भारतीय सेना इंडियन आर्मी के चीफ कौन है? मनोज मुकुंद नरवणे। भारतीय नौसेना के vice chief of the naval staff हैं G Ashok Kumar. Deputy chief of the naval staff हैं, इनकी नियुक्ति हाल ही में की गई है, इनका नाम है रोनित सिंह। और भारतीय नौसेना में नौसेना ऑपरेशंस के नए महानिदेशक बनाए गए हैं हाल ही में राजेश पेंढारकर। निम्न में से किसने कोविड 19 फ्रंट लाइन वर्कर्स को प्रशिक्षित करने के लिए छह customise crash course programme launch किया है? तो हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्चुअल तरीके से कोविड 19 फ्रंट लाइन वर्कर्स को प्रशिक्षित करने के लिए छह customised crash course programme launch किया है। इसका उद्देश्य एक lakh Covid 19 front line workers को किसी भी परिस्थिति के लिए तैयार करना है। ठीक है, पीएम मोदी ने इस कोर्स को लॉन्च किया है।
सूखे पर global assessment report on disaster risk reduction special report on drought 2021 शीर्षक वाली रिपोर्ट किसने जारी की है? तो सूखे पर यह रिपोर्ट जारी की गई है और इस रिपोर्ट को जारी किया है यूएनडीआरआर ने। ऑप्शन सी राइट आंसर है इसका। इस रिपोर्ट की जो खास बातें हैं उसे हम जान लेते हैं। इस रिपोर्ट में सूखे को अगली महामारी की संज्ञा दी गई है, यानी अगली महामारी इसे कहा गया है। इस रिपोर्ट के अनुसार इस सदी में विश्व के लगभग पाँच अरब लोग सीधे तौर पर सूखे से प्रभावित हैं। ठीक है, यूएनडीआरआर ने रिपोर्ट जारी किया है। यूएनडीआरआर का फुल फॉर्म होता है United Nations Office for Disaster Risk Reduction. इसकी स्थापना 22 दिसंबर 1999 में की गई थी। मुख्यालय जिनेवा में है। जिनेवा में बहुत सारे संगठनों का मुख्यालय है। फिर से रिवीजन करिए, मैं डेली आप सभी को बताता हूँ। आईएलओ यानी International Labour Organization, WTO World Trade Organization, WHO World Health Organization, World Intellectual Property Organization, WMO यानी World Meteorological Organization, UNCTAD यानी United Nation Conference on Trade and Development, ISO यानी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन और International Committee of the Red Cross. इन सभी संगठन का मुख्यालय जिनेवा में है। ठीक है, और यूएनडीआरआर के प्रमुख हैं मामी मिजुतोरी। नेक्स्ट, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के अनुसार केंद्र सरकार ने किस वर्ष तक सड़क दुर्घटना में होने वाली मौतों को 50% तक कम करने का लक्ष्य रखा है? तो केंद्र सरकार ने 2024 तक सड़क दुर्घटना में होने वाली मौतों को 50% तक कम करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर है इसका। सड़क और परिवहन मंत्रालय ने इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए फोर ई पहल लॉन्च किया है। यहाँ पे फोर ई का मतलब क्या होगा इसे याद रखना है, इंजीनियरिंग, इकोनॉमी, एनफोर्समेंट, एजुकेशन। यहाँ पे फोर ई का मतलब ये होगा। सड़क और परिवहन मंत्रालय में मंत्री कौन है? नितिन गडकरी हैं। उनके पास एक और मंत्रालय है, एमएसएमई मंत्रालय, micro small and medium enterprises, MSME का फुल फॉर्म होता है। 18 जून 2021 से किसके द्वारा वैक्सीन अंतर्राष्ट्रीय वाद पर चार दिवसीय शिखर सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है? तो 18 जून से वैक्सीन अंतर्राष्ट्रीय वाद पर चार दिवसीय शिखर सम्मेलन का आयोजन शुरू हुआ है और इसका आयोजन कर रहा है प्रोग्रेसिव इंटरनेशनल। इस सम्मेलन का उद्देश्य कोविड नाइन्टीन महामारी को जल्द से जल्द समाप्त करना और सभी के लिए कोविड नाइन्टीन टीका उपलब्ध कराना है। प्रोग्रेसिव इंटरनेशनल की स्थापना 30 नवंबर 2018 को की गई थी।
निम्न में से किस वैश्विक आईटी परामर्श और डिजिटल समाधान कंपनी ने Snowflake global innovation partner of the year 2021 का पुरस्कार जीता है? तो भारत की ही वैश्विक आईटी परामर्श और डिजिटल समाधान कंपनी है एल एंड टी इन्फोटेक, यानी लार्सन एंड टूब्रो इन्फोटेक। इसने 2021 का Snowflake global innovation partner of the year पुरस्कार जीत लिया है। एल एंड टी इन्फोटेक की बात करें तो इसकी स्थापना 23 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे में की गई थी। मुख्यालय मुंबई में है। चेयरमैन है अनिल मनीभाई नाइक, प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं संजय जलोना। मोट्टो है इसका लेट्स सोल्व. तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करना। और आप सभी को बताना चाहूँगा कि जीके, साइंस और करंट अफेयर का बेस्ट ई बुक मटेरियल तैयार किया गया है। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से चेक कर सकते हैं और बिल्कुल कम प्राइस में डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप एसएससी, यूपीएससी, आईबीपीएस, रेलवे आदि की तैयारी करते हैं तो ये ई बुक आपके लिए काफ़ी उपयोगी है। अब पिछले क्विज का आंसर जानिए। पहला क्वेश्चन था, भारत के मुक्केबाजों ने बुडवा में आयोजित तीसवें एड्रियाटिक पर्ल टूर्नामेंट 2021 में कितने पदक जीते? भारत ने कुल इसमें 12 पदक जीते। दूसरा क्वेश्चन था, पुरुष एकल वर्ग में ऑस्ट्रेलियन ओपन 2021 का खिताब किसने जीता है? इसका राइट आंसर था ऑप्शन बी, नोवाक जोकोविक ने। ये सर्बिया के खिलाड़ी हैं, इन्होंने पुरुष एकल वर्ग का फ्रेंच ओपन 2021 का भी खिताब जीत लिया है। अब चलिए आज का पहला क्विज है, अस्थायी चुंबक किसके बने होते हैं? दूसरा क्वेश्चन है, परमाणु में प्रोटॉन कहाँ रहते हैं? आंसर कमेंट करके बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।